हेलो हाँ जी एवरीवन, कैसे हैं जी आप? ठीक ठाक हैं? तो मैं आपका अपना Gurpreet Singh Grewal एक और नई वीडियो आज आपको दिखाने जा रहा हूँ, जिसमें आज आपको दिखाएंगे Onkyo कंपनी का Amplifier और वो भी servo operational integrated stereo Amplifier। और एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो Onkyo के इंटेग्रा वाले Amplifier होते हैं ना, बहुत ही बढ़िया साउंड होता है उनका, क्योंकि हमारे पास पहले भी आ चुके हैं ना, इसलिए मुझे मालूम है। ये Integra A808 है ना, A808 इसका मॉडल नंबर है। और आप मतलब लाइक ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हो ये कितने वाट का है, क्या इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, स्पेसिफिकेशन इसकी क्या है, है ना। तो मैं तो चला ही रहा हूँ, मुझे तो पता ही है कि हाँ भाई एकदम ए वन कैंट Amplifier है और सत्तर प्लस सत्तर वाट है। बहुत ही बढ़िया Amplifier है, साउंड बड़ी ए क्लास है। और बाकी अब आपको मैं चला के भी दिखा दूंगा। ठीक है, ये इसका पावर है, headphone, speaker off A B, loudness one two off, bass treble balance, sub sonic on off, filter on off, muting on off और वॉल्यूम। और ये है phono selector one two, mode normal, reverse और राइट लेफ्ट, रिकॉर्डिंग सेलेक्टर और इनपुट सेलेक्टर। अभी मैंने जैसे Tuner में लगाया है ना, तो Tuner पे करेंगे। अगर आपने जैसे फ़ोनों पे लगाना है, टेप वन टेप टू है ना, या ऑक्स, तो वहाँ पे आप लगा सकते हो। ठीक है जी, अभी मैं आपको ये ऑन करके दिखाता हूँ। ये हो गया जी ऑन। ठीक है जी, ये कटिक जो आवाज़ आती है उसके बाद ऑन हो जाता है। तो अब आपको मैं कोई सॉन्ग चला के दिखा देता हूँ। और ये वन टेन पे है, ठीक है जी, एक सौ दस वोल्ट, ये मैंने अभी अभी लिखा है। ट्रेबल बेस, ये बिल्कुल ज़ीरो कर दी मैंने ट्रेबल बेस। ये सब सोनिक है, ये लाउडनेस है, वन टू। अब ट्रेबल पहले बैलेंस करके दिखा देता हूँ आपको। ठीक है जी, ये ट्रेबल, ये बेस, ये अगर आप रिकॉर्ड पे लगाओगे तो फ़ोनों पे करोगे। ठीक है जी, बाकी टेप वन टेप टू।
ये वॉल्यूम पूरी बंद कर दी, ठीक है जी। कंडीशन ए क्लास है क्योंकि मैं चेक करके लेके आया हूँ ये। और ये 110 वोल्ट मैंने अभी अभी चिपकाया है यहाँ पे स्टिकर, मैंने कहीं 220 पे ना लगा दें। और ये किसी ने अपनी शॉप में लगाया हुआ था ना, वहाँ से लेके आया हूँ। हाँ देख लो जी, थोड़ा बहुत साफ़ कर लेना है ना, बट बहुत बढ़िया कंडीशन है। ये वायर निकाल देता हूँ और अब आपको टर्न करके भी दिखा देते हैं इसके बैक साइड पे। ये देखो जी, ये इसकी बैक साइड है। ये दो स्पीकर मैंने लगाए हैं ना, स्पीकर ए में, स्पीकर बी में भी आप लगा सकते हो। और यहाँ पे तीन पावर की सॉकेट है और ये है प्री आउट, प्री आउट भी ले सकते हो आप इसमें से। और ऑक्स, Tuner, फोनो, बाकी ये टेप वन, टेप टू है ना, इन आउट। ये फोनो बंद किया हुआ है, ये तो आप निकाल सकते हो इसको, ठीक है जी। बाकी ये Integra A eight zero eight made in Japan है और 110 पे है, क्योंकि मोस्टली जो जापानीज़, जो जापान की चीज़ें होती हैं वो 110 पे ही होती हैं, तो ये इसलिए 110 पे ही है। ये मैंने आगे इसके एक कन्वर्टर लगाया हुआ है ना, और कंडीशन इसकी बहुत बढ़िया है, आप खुद ही देख सकते हो, एकदम लिशकता हुआ चमकता हुआ है। और बाकी अब आपको बताते हैं इसकी specification. Super servo type pre main amplifier है, सेवेंटी प्लस सेवेंटी वाट आठ ओम और zero point zero one percent distortion factor जो भी है ना, ये आप खुद ही पढ़ लो ना सारा। पावर बैंडविड्थ है ten hertz to hundred K hertz, damping factor ninety है, phono pre out, phono one two है ना, Tuner, ऑक्स, टेप, ये सारा आप पढ़ लेना अपने आप ही। Tone control, loudness, muting, semiconductor used, width है four thirty five, height one twenty five, depth three eighty five M M और साढ़े ग्यारह किलो का है, ठीक है जी। और ये इसके अंदर देख लो, सामान बड़ा बम्ब लगा है। ये है कि ये मैंने तो नहीं खोला, ये इस फोटो में ही दिया हुआ है ना, ये अंदर का सारा।
और बिल्कुल भी मतलब नॉइस आवाज़ नहीं आ रही है कि हाँ भी Amplifier ऑन है। तो ये कर देते हैं अब ऑफ। और बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं ना जिनकी मैंने अभी वीडियो बनानी है, तो वो भी आपको जल्दी ही दिखाएंगे और ज़्यादा ज़्यादा वीडियो दिखा देंगे क्योंकि सामान बहुत ज़्यादा है और टाइम हमारे पास कम है ना। कोई पता नहीं होता कि कब दोबारा गेड़ा लग जाए बाहर था, है ना, तो और भी चीज़ें आ जाती हैं ना। तो जैसे कि मैंने आ, आपको बताया कि बहुत सारी चीज़ें लेके आए हैं इस बार हम तो, क्योंकि मैं एक अपने फ्रेंड के साथ गया था ना, तो उसको भी साथ लेके गया था और जो जो भी हमें मिला सब उठा लिया। बाकी कोरियर भी करवा दिया है वहाँ से, कम से कम 200 किलो हमने कोरियर करवाया है ना। और बाकी सिंगापुर से भी आ रहा है सामान। तो ये तो भगवान की दिया है और आप सबकी मेहरबानी, आप सबकी सपोर्ट है कि ऐसे हमारा जो एवरी वीक सामान आता जा रहा है और एवरी मंथ हम बाहर जाते जा रहे हैं। तो ऐसे ही चलता रहे, है ना, भगवान करे और सबका काम चले, ये नहीं कि हमारे ही चले। <laughs> भगवान सबको तरक्कियां बख्शे और जिसको हमारे से बाय करना है ना वो करे, जिसको नहीं करना है किसी और से करना है वो किसी और से भी कर सकता है। ज़रूरी नहीं है कि हमारे से ही चीज़ें बाय करनी है, क्योंकि और भी बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे काम करते हैं। बढ़िया है कि बाकी सब तो यहीं से लेके यहीं पे सेल कर देते हैं, बट हम ही हैं कि हाँ भाई सीधा डायरेक्ट बाहर जाके आपको दिखाते भी हैं कि हाँ भाई हम ये चीज़ें ले रहे हैं, यहाँ से ले रहे हैं और आप ऑर्डर करते हो और हम लेके आते हैं यहाँ पे। तो इसीलिए कॉस्ट तो फिर बढ़ी जाती है ना जो प्राइस है, बट अगर आपको कहीं से सस्ता ही मिल रहा है आप वहाँ से भी ले सकते हो। तो अगर आपको हमारा प्राइस सूट कर रहा है तभी आप हमारे से ख़रीदो, अदरवाइज़ कहीं और से ले लो, कोई चक्कर नहीं। बट यह है कि हमारा प्राइस जो है फिक्स ही है ना, ये मत बोलो कि हाँ भाई अरे ये तो इतने का है ही नहीं, ये तो इतना लूट रहा है, ये वो है। यार हमें पता है हमारी चीज़ है, हम बेच रहे हैं, हमने प्राइस रखा है, हमें जितना खर्चा हुआ है हम उसके हिसाब से ही प्राइस रखेंगे, क्यों जी। तो जिसको सूट करता है वो लो, नहीं करता कोई चक्कर नहीं, आप चुपचाप आगे चले जाओ। ज़रूरी नहीं कि यहाँ भी कुछ बोलना ही है। कोई और वीडियो देखो, हमारा चैनल नहीं देखना तो किसी और का देख लो, क्यों जी, किसी और से चीज़ें बाय कर लो। बढ़िया कि गलत मलत मत बोला करो, है कि फिर आपको ब्लॉक कर देंगे, फ़ायदा कोई नहीं होएगा। <laughs> ठीक है जी, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते हैं क्या लेके आते हैं आपके लिए। तब तक के लिए देखते रहो यूट्यूब एंड बाय बाय।